आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, the given question is X man can complete a work in 4 days, X minus 2 women can complete the same work in 8 days, while the ratio of efficiency of men to women is 3 ratio 2. If X plus 2 men and X minus 2 women started the work and worked for only 2 days, then how many women should replace men to complete the remaining work in 3 days? And the options are 2 women, second is 8 women, third is 6 women and last option is 4 women. तो यहाँ पे सबसे पहले हम टोटल वर्क देखते हैं कि टोटल वर्क कैसे निकालेंगे। Number of person into efficiency of each person into total time. ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम दोनों कंडीशन में एम और डब्ल्यू की वैल्यू हमें क्या दी हुई है, अगर हम एम को एफिशिएंसी ऑफ मैन कंसिडर करते हैं, डब्ल्यू को एफिशिएंसी ऑफ वुमेन, तो उनका रेशियो है थ्री रेशियो टू। तो यहाँ से टोटल वर्क निकालते हैं। मैन वाली कंडीशन में कितना हो जाएगा, मैन वाली कंडीशन में हो जाएगा फोर एम और एक्स क्या है, number of person is equals to, दूसरी कंडीशन में कितना हो जाएगा eight into W, so eight into W into X minus two. यहाँ पे एम और डब्ल्यू की वैल्यू क्या है, एम की वैल्यू यहाँ पे थ्री है तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व एक्स, और डब्ल्यू की वैल्यू यहाँ पे कितनी है टू, तो ये हो जाएगा सिक्सटीन एक्स माइनस टू। तब इसे सोल्व कर लेते हैं, फोर से करेंगे तो थ्री पे जाएगा और ये फोर पे जाएगा, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि three x is equals to four x minus eight. This implies x की वैल्यू कितनी आ गई एट। अब एक्स की वैल्यू हमारे पास एट आ गई। अब हम यहाँ पे नई कंडीशन ले रहे हैं कि अगर एक्स माइनस टू काम करते हैं मैन, सॉरी, और x, sorry, x by two man काम करते हैं और साथ में उनके एक्स माइनस टू वुमेन काम करती है, तो वो सिर्फ दो दिन काम करते हैं, उसके बाद आ, हमें मैन को वुमेन से रिप्लेस कर देते हैं और रिमेनिंग वर्क कितने दिन में कंप्लीट होता है, तीन दिन में। तो हमें ये बताना है कि वुमेन कितनी वुमेन यहाँ पे मैन को रिप्लेस करके आई है काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम x माइनस टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, x by, sorry, x by two की वैल्यू हो जाएगी eight by two that is four, और x माइनस टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी सिक्स। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि सिक्स फोर तो मैन काम कर रहे हैं और सिक्स वुमेन काम कर रही है। तो अगर एक दिन का अगर हम काम निकालें तो कितना हो जाएगा, एक दिन का काम हो जाएगा, मैन की एफिशिएंसी कितनी है यहाँ पे थ्री, तो कितना हो जाएगा four into three plus women की कितनी है टू, तो सिक्स इंटू टू, तो एक दिन का काम हो जाएगा उनका ट्वेंटी फोर। तो एक दिन का काम हो गया ट्वेंटी फोर। अगर हम टू डेज का वर्क निकालें, टू डेज का वर्क कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा twenty four into two that is forty eight. तो फोर्टी एट वर्क इन्होंने दो दिन के अंदर कर दिया। अब सबसे पहले हमें ये देखना है कि टोटल वर्क कितना था हमारा, तो यहाँ पे x की वैल्यू पुट कर लेते हैं तो टोटल वर्क मिल जाएगा हमें। टोटल वर्क कितना है, फोर इंटू मैन की वैल्यू कितनी है थ्री इंटू एट, तो ये कितना हो जाएगा।
96। तो 96 टोटल वर्क था जिन्होंने 48 किसने कर दिया, इनने 4 मैन और 6 वुमेन ने मिलके कर दिया 2 दिन के अंदर। तो अगर हम रिमेनिंग वर्क देखें तो रिमेनिंग वर्क कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा 96 माइनस 48 दैट इज 48। अब ये 48 काम हमें कितने दिन में कराना है, 3 दिन में। तो हम देखते हैं कि एक दिन में कितना हो जाएगा। तो अगर यहाँ पे अगर वन डे वर्क देखें, वन डे वर्क, तो वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा 48 डिवाइडेड बाई 3, तो वो हो जाएगा 16। मतलब 16 की एफिशिएंसी से हम पर डे काम करेंगे तो 3 दिन में कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पे हम मान लेते हैं कि हमने टोटल वुमेन कितनी यहाँ पे एम्प्लॉय कर रखी है, वहाँ पे हमने कर रखी है वाई। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि 16 is equals to Y into women की एफिशिएंसी कितनी है 2, तो यहाँ से हम वाई की वैल्यू कितनी हो गई 8। अब इनिशियली हमारे पास वुमेन कितनी थी 6, और नई कंडीशन में वुमेन कितनी है 8, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि न्यू कितनी ऐड हुई है 2, तो 2 वुमेन ने रिप्लेस किया है किसको, ये जो पहले 4 मैन काम कर रहे थे। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, ऑप्शन ए।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।